हेलो किस वेलकम बेक टू अगेन आइटक भिंदी यूटूब चेनल मेरा नामे तुरूविन आज की इस ब्राइन वीड़ों में बात करने वाले की हाउ टू क्रियेट प्रसनल वोईस इन आउस 17 Recently Apple ने आउस 17 के अप्डेट में आईफोन प्रसनल वोईस क्रियेट करने का ओप्सिंस दिया है सबसे पहले बात करते हैं कि आउस 17 प्रसनल वोईस है क्या और काम कैसे करता है iOS 17 के प्रसनल वोईस में एक मसिन लर्निंग के थुरू आपके वोईस को रेकॉर्ड करे हुए क्लिप को प्रसनल वोईस में कनवर्ट करता है iPhone users का कहना है कि iOS 17 का प्रसनल वोईस यूस कहां पे होता है अब बात करते हैं कि एक काम कैसे करता है कोई भी परसन की आवाज में प्रोब्लम हो या तो बीमारी की वज़े से बोल नहीं सकते हो वो सभी users iOS 17 का प्रसनल वोईस फीचर को यूस कर सकते है तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले कि How to create personal voice in iOS 17 on iPhone and iPad iOS 17 का personal voice को create करने से पहले आपको अपने iPhone को iOS 17 से update कर लेना होगा उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर settings app को उपन करने के बाद scroll down करके आपको accessibility में जाना होगा accessibility के अंदर आपको यहाँ पर scroll down करके personal voice का options मिलता है उसके उपर tape कर दीजिए personal voice के अंदर आपको अगेन एक options मिलता है creative personal voice तो simply आपको यहाँ पर अगेन टेप करना होगा जैसे यहाँ पर आप creative personal voice करोगे तो आपको personal voice create करने का बहुती सरे options मिलते हैं वहाँ पर continue पर क्लिक करना होगा एप उप उप के अंदर simply आपको सब भी details को आपको एक बार verify करके simply continue पर tape करोगे तो यहाँ पर get ready to record करका options मिलता है आप record करने के लिए ready हो तो simply अगेन आपको continue पर tape करना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको creative voice करके options मिलता है वहाँ पर आपको जो voice आपने create किया है उसका नाम क्या रखना होगा वो आपको यहाँ पर enter करने के बाद again continue पर click करना होगा अब यहाँ पर options मिलता है check sound quality यहाँ पर record करने के लिए simply आपको एक sound room and also background voice ना है वैसे room में आपको record करना होगा तो simply एक circle पर click करके आप check कर सकते हो यहाँ पर again आपको एक recording considerations करके options मिलता है वहाँ पर background noise का options मिलता है मानलो आप sound room में record कर रहे हो बट still एक options आता है तो यहाँ से आपको play करके check कर लेना हो सही होगा तो simply again आपको continue पर tap करना है आपका recording complete हो चीका है तो आपको यहाँ पर read the face करके options मिलता है जो आपके voice को text में convert करता है तो यहाँ पर आपको जो record किये हो सभी को check कर लेना होगा कि आपने जो record किये हो सही किया है आपको लग रहा है कि आपने सही record किये है तो आपको left hand side corner पर done icon मिलता है उसके उपर click कर दीजे यहाँ पर voice को create करने से लेके आपने कौन सा voice को record किये वो सभी चीज़ को यहाँ से process done होता है मानलो कि आपने पहले 15 मीट का record किया था बाद में अगिन आपको record करना है तो उसी नाम पर आपको tape करना होगा वहाँ पर आपको face ID, touch ID पूछा जाएगा अगिन आपको continue recording पर click करना होगा उसी के साथ-साथ यहाँ पर आपको export voice, recordings and also delete voice का options भी मिल जाता है इस तरह से आप अपने iPhone के अंदर iOS 17 को update करने के बाद personal voice को create कर सकते हो I hope आपको वीडियो पसंद आये तो please like, comment, subscribe, आपके फ्रेंड को भी share कर देना ताकि ऐसे amazing features के बारे में आपके फ्रेंड को भी पता चले Thank you so much, take care, bye bye